हाय एवरीवन, आज मैं special chai बनाने जा रही हूँ। तो देखिए मैं किस तरह से बनाती हूँ। अभी तो फास्ट वगैरह तो सब ख़त्म हो गया है, तो special chai बनाकर हम अपने दिमाग को चुस्त दुरुस्त रखेंगे और हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए ये चार बातों का आप चाय बनाते समय ये ध्यान रखोगे तो आपका चाय एकदम बढ़िया और लाजवाब बनेगी। तो मेरे चैनल को अगर ये चाय अच्छी लगेगी आपको तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए किस तरह से बनाते हैं मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ, और ये सभी को आ जाएगा और बहुत ही टेस्टी सा बनता है। आप बना कर देखिए मसाले वाली चाय, ये एकदम सीक्रेट है, ठीक है, कभी बेकार नहीं होगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी, बहुत टेस्ट लगेगा। सुबह सुबह जब मॉर्निंग हम शुरू करते हैं तो चाय से ही शुरू होती है। तो देखिए सबसे पहले मैं डेढ़ कप दूध को निकाल ली हूँ। कोई भी पैकेट का दूध होगा, जैसे दूध वाले से भी लेते हैं तो भी वो दूध को हम गर्म करने के लिए डेढ़ कप दूध को बैठा दी हूँ। फिर दो इलायची ले ली हूँ, उसको कूट दे रही हूँ, मतलब कूट रही हूँ। अगर आपके पास इलायची पाउडर होगा तो भी डाल सकते हो। तो घर में तो सबका ऐसे अक्खा इलायची रहता है, तो ऐसे उसको कूट लेने का दो इलायची को, और ये छिलका भी फेंकने का नहीं, उसी में डालने का, तो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, ठीक है। फिर दो इंच का अदरक, अदरक के छिलके को ऐसे निकाल कर धोकर उसका छिलका भी निकाल लेने का और उसको कूट लेने का। अदरक को भी ग्रेट नहीं करना, अगर ग्रेट करोगे, ग्रेट करके डालोगे ना तो कड़वा हो जाएगा, इसलिए हम कूट कर ही डालेंगे तो उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, टेस्टी बहुत मस्त लगती है चाय की। आप, आपकी तबीयत एकदम खुश हो जाएगी ऐसे चाय करके पियोगे तो, ठीक है। सर दर्द वगैरह सब चला जाएगा, ठीक है। ये तो दो इंच का अदरक भी मैं कूट ली हूँ। देखिए दो इंच का अदरक और ये दो लौंग, दो इंच का अदरक ले ली हूँ, कूट ली हूँ, दो लौंग और दो इलायची, ठीक है। अब मैं गैस में बैठा दी हूँ एकदम हाई फ्लेम में, तपेली को पूरा गर्म हो जाने दीजिए और इसी कप में तीन कप पानी डाल देंगे, क्योंकि डेढ़ कप दूध लिए हैं तो तीन कप पानी एकदम खौलते ही थोड़ा कम हो जाएगा। देखिए एक कप डाली हूँ, अभी दो कप, फिर अभी तीन कप। इसी मेजरमेंट से आप बनाइए, आपका चाय कभी बिगड़ेगा नहीं, एकदम बढ़िया सा मस्त बनेगा, ठीक है। एकदम कड़क चाय बनेगी ये, आपका माइंड फ्रेश हो जाएगा। एकदम हाई फ्लेम में इसको खौलाएंगे, उबालेंगे, ताकि हाई फ्लेम क्यों करते हैं कि पानी में जल्दी उबाल आ जाए। फिर जो कूट कर रखे थे अदरक दो इंच, वो सब डाल देंगे अदरक, ठीक है। अदरक भी डाल दिए, दो लौंग और ये इलायची सब डाल देंगे और तीन मिनट मीडियम फ्लेम करके उसको पकाएंगे ताकि कलर थोड़ा चेंज हो जाए। देखिए पूरा भी पानी थोड़ा रंग उसका चेंज हो रहा है ना, तो समझ जाने का अभी सारा फ्लेवर उसमें आ गया है। तो अभी मीडियम फ्लेम करके और थोड़ा पकाएंगे और इसी स्टेज में अब क्या करेंगे, अगर ठंडे पानी में डाल दोगे तो ये सब कड़वा हो जाएगा, इसलिए ये सब ध्यान रखिए। उबलते हुए पानी में ही adrak elaichi Laung डालेंगे, फिर मीडियम फ्लेम कर देंगे, फिर तीन मिनट उसको पकाएंगे, ये पानी को खूब उबालेंगे, फिर उसमें अभी डालेंगे चाय पत्ती। पानी का रंग अभी चेंज हो गया तो एक टेबलस्पून चाय पत्ती डाल देंगे।
फिर अगर सर्दी में आप बनाओगे तो क्या करोगे, काली मिर्च पाउडर डालकर थोड़ा बनाने का, तो खांसी जुकाम में भी बहुत अच्छा लगता है और बहुत बढ़िया लगता है। और गर्मियों में बनाओगे चाय तो सौंफ डालकर बनाइए, ठीक है ना। आप ये बात ध्यान रखिए, तो बहुत पेट भी अपना ठंडा रहता है सौंफ डालकर बनाओगे तो गर्मी के टाइम में। और जब भी मन करेगा इस तरह मीडियम जब नॉर्मल टेम्परेचर होगा तो इस तरह चाय करके पिए, कभी भी पीजिएगा, पिएगा, ठीक है। तो देखिए अभी चाय पत्ती भी उबाल आ गया थोड़ा, और इस स्टेज में हम अभी sugar डाल देंगे, थ्री टेबल स्पून sugar. दो चम्मच भी डाल सकते हो और तीन चम्मच भी डाल सकते हो भर के, जैसे आपको स्वाद है, मतलब मीठा आपको पसंद है उसी तरह से आप sugar की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। और मैंने थ्री टेबल स्पून sugar डाला है। चाय पत्ती के साथ ही क्यों डालते हैं, ताकि अगर sugar अभी डालेंगे तो पानी छूटता है, ठीक है ना। तो ये चाय पत्ती डालने के बाद ही हम sugar डालेंगे ताकि ये थोड़ा पककर एकदम मस्त हो जाए, पूरा ऐसे कलर चेंज हो जाएगा। फिर उसके बाद तीन चार उबाल आ जाएगा, तीन मिनट तक उसको मीडियम फ्लेम में पका देंगे। तो फिर जो हम दूध गर्म करके रखे थे इसमें ही माप कर मैं डेढ़ कप दूध डाल दूँगी। अगर आप ठंडा किया हुआ दूध फ्रिज में रखोगे तो पहले से निकाल कर बाहर मीडियम टेम्परेचर में आप बाहर रखोगे तो उसका टेम्परेचर बराबर रहेगा, नहीं तो गर्म और एकदम ठंडा ठंडा डाल दोगे तो इसे फटने का डर रहता है। ये तो मैंने अभी गर्म किया था इसलिए अभी तुरंत ऐसे वन एंड हाफ कप में दूध डाली हूँ, कुछ नहीं होगा। इसी स्टेज में आप अगर जो ठंडा फ्रिज से ही निकाल कर तुरंत डाल दोगे तो फटने का चांस रहता है, और उसको पहले से इसे बाहर निकाल कर रख देंगे तो वो दूध हम डाल सकते हैं, आसानी से मस्त हो सकता है, ठीक है। आप इस तरह से बनाइए और बहुत ही लाजवाब मस्त कड़क चाय बनती है। आप इसी तरीके से बनाइए, बहुत ही कड़क स्पेशल मसाले वाली चाय बनती है। आप याद करोगे आपकी चाय कभी बिगड़ेगी नहीं। सुबह शाम आप यही चाय पियोगे और चुस्त दुरुस्त रहोगे, ठीक है। ऐसे कड़क चाय मसाले वाली आप बनाइए और पीजिएगा। लेकिन फिर ये अगर उबाल आते, जैसे अभी है दूध डाले हैं तो कड़छी से इसे हिलाते रहने का, मतलब स्टर करते रहने का, ताकि अपना टेस्ट उसमें मस्त आए दूध का, मसाले का सारा। ऐसे करते रहोगे तो ये चाय बहुत स्वादिष्ट बनती है। और ऐसे ही अगर डालकर स्लो फ्लेम करके रख दोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। ऐसे स्टर करते रहने का ताकि सब पूरा मसाला जो हम डाले हैं ना पूरा एक साथ एक तरीका हो जाए, ठीक है। तो ये मेन है इसका खासियत, ऐसे कड़छी से हमें स्टर करते रहना है। अब ये पूरा मेरा बनकर रेडी है। उसको पाँच मिनट तक, तीन मिनट तक ऐसे पूरा उबालेंगे। और पहले से ही तो ऑलरेडी उबला हुआ है, देखिए इस तरह पूरा उबल गया है, पूरा परफेक्ट हो गया है। अब आपके पास थोड़ा और इलायची का पाउडर ऐसे होगा तो सर्व करने के बाद थोड़ा सा पिंच भर ऐसे छिड़क कर बुरक कर आप सर्व कर सकते हैं, दे सकते हैं। और किसी भी टोस्ट के साथ, बिस्किट के साथ और ये अब मठरी के साथ खा सकते हो ये स्नैक्स, ये चाय सुबह शाम आप पी सकते हो। ये मॉर्निंग में चाय पीकर ही हम अपना दिन निकालते हैं, अच्छा बनाते हैं और ऐसे ही इवनिंग में भी ये चाय, मसाले चाय, special chai बनाकर पी सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत मस्त ये मसालेदार चाय बनती है। आप एक बार इसी तरीके से बना कर देखिए। अब देखिए पूरा ये पाँच मिनट उबल चुका है, ये मेरा चाय अभी बन चुका है। अब इसको बंद कर दे रही हूँ फ्लेम। बार बार आप इसको ऐसे मीडियम हाई फ्लेम करते रहिए करते रहिएगा और उबालते रहिएगा। देखिए अभी पूरा मेरा हो गया। पकने के बाद पाँच मिनट पकाओगे दूध डालने के बाद, फिर सब उबलने के बाद ऐसे निकाल दी हूँ। अब पूरा हो गया, अब मैं सर्व कर रही हूँ। आप इस तरीके से बना कर देखिए, आपका चाय कभी बिगड़ेगा नहीं। देखिए अब मैं मठरी के साथ ये सर्व कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा अगर चाय पीना चाहते हैं तो चार कप हो सकता है, चार कप बन जाएगा। ऐसे फुल फुल पियोगे तो तीन कप। ठीक है, अच्छा लगेगा ये चाय बनाने का तरीका तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और शेयर भी करिए। अच्छी सी कमेंट कर दीजिएगा, आप कैसे बनाते हैं वो भी बताइएगा और आपका चाय कैसे बना है वो भी हमें कमेंट करके बताइए। ठीक है, फिर अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना, बेल को दबा देना आइकन को।